नवस्कार मैं रविश खुमार जिस लोगपाल कानून को बनाने के लिए अभी और इसी वक्त बनाओ आंदोलन साल भर्थ से ज़्यादा समय तक चलता रहा वो उस कानून के बन जाने के आठ महीने बाद भी लोका युक्त का अता पता तक नहीं है आमादी पार्टी के नेता और वकील प्रशान भुशन ने इसी संदर में जनहित यार्ची का दायर की के लोगपाल के चैन के लिए कमिटी क्यों नहीं बन रही और इसके जो नियम है चैन की वो वैद नहीं है इसी की सुनवाई के क्रम में सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस की बेंच की टिपणी ने नेता विपक्ष के पद का मुद्धा फिर से गर्मा दिया है अदालत ने सरकार से चार हफ्तों में जवाब देने के लिए कहा है कि नेता विपक्ष क्यों नहीं है नेता विपक्ष एहम पद होता है इसे अंदेखा नहीं किया जा सकता वो सदन की आवाज होता है वो उन प्रतिनीधियों की आवाज होता है जो सरकार से अलग होते हैं समिधान बनाने वालों ने कभी सोचा नहीं होगा कि ऐसी स्थिती आएगी हम इस बात को लेकर चिंतित हैं कि नेता विपक्ष के बिना लोगपाल का चैन होता है तो चुन्ने की कमेटी प्रभावी होगी या नहीं पहले जानना जरूरी है कि दिसंबर 2013 में पास लोगपाल कानून नेता विपक्ष की भूमिका का उसे भूमिका को क्यों एहम मानता है और क्या उस कानून में उसका होना अनिवारे है कानून के मुताविक लोकायूक्त के चैन के लिए जो कमेटी बनेगी उसके अध्यक्ष होंगे प्रधान मंत्री, लोगसभा की स्पीकर सदस्य, भारत के प्रधान नयाइधिश या उनके द्वारा मनोनित सुप्रिम कोट के कोई एक जज सदस्य होंगे तो क्या इसका या मतलब नहीं हुआ कि लोगपाल की नियुक्ती के लिए जो पैनल बनेगा उसमें नेता विपक्ष का होना जरूरी नहीं है जब लोगपाल कानून बनाने को लेकर लोगसड़कों पर उतरे थे तब इसके एक-एक प्रावधान की ऐसे चर्चा होती थी ताकि किसी को नियुक्ती और अधिकार के मामले में कोई शक शुभा ना रहे आप जानते हैं कि पंदरवी लोगसभा में कॉंग्रेस के पास सिर्फ 44 सीटे हैं संख्या के हिसाब से कॉंग्रेस विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी तो है मगर नियमों के मुताबिक कॉंग्रेस का दावा सही नहीं ठहरा कि नेता विपक्ष का पद उसे मिलना चाहिए स्पीकर सुमित्रा महाजन ने भी अपना फैसला सुना दिया है कि कॉंग्रेस को यह पद नहीं दिया जा सकता है अब कॉंग्रेस को सुप्रीम कोड का पूछना अच्छा लग गया है आनंद शर्मा ने कहा कि सुप्रीम कोड की टिपणी सही है स्पीकर का फैसला राजनिती से प्रभावित है सरकार के सूत्र यही कह रहे है कि नेता विपक्ष के मामले में अंतिम फैसला स्पीकर का ही होता है बीजेपी की मिनाक्षी लेखी का कहना है कि नेता विपक्ष का पद लोगों की इक्षा के अनुसार ही मिलता है लेकिन लोगों ने इस वार ऐसी कोई राय जाहिर नहीं की है पहले भी साथ मौकों पर नेता विपक्ष नहीं रहे हैं यहाँ सवाल पहले का नहीं है आज के सवाल का संदर वलग है वो यह है कि लोगपाल की नियुक्ती के लिए जो कमेटी बनेगी क्या वो बिना नेता विपक्ष के पारदर्शी या मानने रहेगी नियुक्ष को इसलिए तो रखा गया था ताकि चैन में सरकार का पलड़ा भारी ना रहे और यह संदेश जाए कि लोगपाल कानून में यह भी तो लिखा है कि चैन कमेटी में कोई पत खाली रह जाए तो नियुक्ती पर असर नहीं पड़ेगा यह कानून भी बीजेपी कॉंग्रेस ने मिलकर भी पास किये हैं इसलिए मौनसुन सत्र में जब सरकार ने नियाईक नियुक्ती आयोग बिल पास किया तो उसमें आयोग के चेर्मेन की नियुक्ती के लिए जो कमेटी बनेगी उसमें नेता विपक्ष की जगा विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी का नेता लिखा हुआ है केंद्रिय सुचना आयुक्त के चैन की कमिटी में भी विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता का प्रावधान है केंद्रिय सतर्क्ता आयुक्त CBC की नेता विपक्ष की जरूरत ही नहीं है लोगपाल कानून में भी लिखा ही है कि कोई भी वेकेंसी खाली तो नियुक्ती अवैद नहीं होगी क्या वेकेंसी खाली होने की दलील चैन समिती के सभी सदस्यों पर समान रूप से लागू होती है अगर चीफ जस्टिस ना हो प्रधान मंत्री ना हो तो क्या होगा इसकी नेतिक माननेता क्या होगी आखिर लोगपाल कानून में ये प्रावधान ही क्यों जुड़ा गया एक और सवाल है कि सुप्रीम कोट के आज के सवाल से क्या स्पीकर सुमित्रा महाजन के फैसले की भी समिक्षा की नौबत आ सकती है इसी महीने सुप्रीम कोट ने नेता विपक्ष दरजा देने की याचिका को खारिच कर दिया था सुप्रीम कोट ने कहा था कि स्पीकर के फैसले की अदालत में समिक्षा नहीं की जा सकती है स्पीकर का फैसला आ चुका है और उसकी समिक्षा नहीं हो सकती फिर भी एक किताब का जिक्र करना चाहता हूँ, Practice and Procedure of Parliament, काफी मोटी किताब है, M.N. Call और S.L. शकदर ने इसे लिखाए इस किताब को, इसके 6 संसकरन के chapter 14 के page 385 से 387 को पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए? क्योंकि speaker के फैसले के पहले, BJP के नेताओं का दावा था कि speaker के पास direction 120 और 121 के तहट किसी दल को मानिता देने के जो तीन शर्थ है, निर्देश के मताबिक, उसमें किसी दल को मानिता तभी मिलेगी, जब उसके पास कोरम के बराबर संख्या हो, लेकिन इस किताब का दावा है, कि 1985 में दल बदल कानून के आने के बाद, यानि 10 वी speaker का या निर्देश अस्तित्वे में नहीं रहता क्योंकि किसी संसदिय दल को मानिता देने के speaker के निर्देशों का जो प्रावधान है, उसकी व्याक्या अब अलग नजर से करने की जरूरत है, जब से 10 वी अनुसूची अस्तित्वे में आई है, speaker के इन निर्देशों का इस प्रकार या उसकी आपूरती कैसे की जाए, क्योंकि 10 वी लोग सभा में जब जनता दल, ये मैं उसी किताब का आँश पढ़ रहा हूं, कि जब जनता दल का विभाजन हुआ, तब इसकी व्याक्या यह निकल कर आए, कि राजनितिक दल को मानिता देने का अधिकार, शेत्र अब चुनाव आयोग के पास है, फिर पेश 386 पर लेखक आगे लिखते हैं, कि 11 लोग सभा के बाद से सदन में विधाई दलों को उनकी संख्या की आधार पर कुछ सुविधाय मिलती रही, लेकिन स्पीकर दवारा निर्देश 120 और 121 के आधार पर मानिता देने का प्रचल अब आते हैं, आज के विशे पर क्या बिना नेता विपक्ष के लोकायूग की नियूगती की नैतिक मानेता रहेगी? क्या नैतिकता के लिए सरकार ऐसा कर सकती है जिसका कानून में कोई प्रावधान नहीं है? क्या अब वो नेता विपक्ष तै कर सकती है क्योंकि यह तो उसके अधिकार शित्र में आता ही नहीं है? तुम प्राइम टाइम में बात करेंगे हमारे साथ प्रशान बुशन जी है या चिका करता प्रभाज्या बीजेपी के नेता भी जुड़ जाएंगे और सत्रवत चत्रवेदी है नेता कॉंग्रेस के प्रशान जी मैं यह जानना चाहता हूँ. जो आज बीजेपी के तरफ से सुत्रों के हवाले से यह बात कही गई कि जो लोकपाल कानून है उसकी जो धारा चार दो है उसमें यह लिखा हुआ है कि अगर ना रहे नो अपॉइंटमेंट ऑफ चेर पर्शन और मेंबर शेल बी इन्वैलिड मेरली बाई रीजन अफ एनी वेकेंशी वेकेंशी इन दी सेलेक्शन कमीटी है ना तो फिर सरकार का की दलील सही है कि नेता विपक्ष ना भी हो तो लोकपाल की नियुक्ति की प्रक्रिया आगे ब जल्ब्वी क्या केंशी कानुन अडलो की वेकेंशी सांटर रीजल्फ फिर्फ कमिशन आप जिएसे नहीं हैं ऑर इसी तरह से जो बाकी जो कानुन है जै़र ए वह नैशनल, त्वैच्वन राइट्ज कमिशन के मेंबर्स के चैन में या Central Vigilance Commission के मेंबर्स के चैन में उन सब में भी opposition की कोई जरुवत नहीं है क्योंकि उन में भी leader of opposition लिखा हुआ है तो लेकिन ये जो चार दो के आधार पर जो दलील दी गई ये इसलिए गलत है और इस पर Supreme Court ने भी आज टिपणी करी कि भाई ये प्राइमा फेसी ये बात सही नहीं लगती क्योंकि उसका तो ये मतलब है कि किसी temporary वज़े से अगर मान लीजे कोई जना उन में से नहीं उसमें हो पाता जो चैन समिती है उन में से कोई जना तो उसकी वज़े से वो जो नियुक्ती करी जा रही है उसको गेर कानूनी नहीं माना जाएगा लेकिन यहां तो एक दूसरा मूल सवाल उत्पन हुआ है कि जब आप अगर ये कह रहे हैं कि इसमें लीडर ओफ ओपोजिशन कोई होएगा ही नहीं लीडर ओफ ओपोजिशन की जगा पर्मनंटली अभी खाली रखी जाएगी वो एक दूसरा सवाल है यानि कि ओपोजिशन को रेप्रेजेंट ही नहीं किया जाएगा इस चैन समिती में तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि देखिए इस कानून की मंशा तो ये दिखती है कि इसमें ओपोजिशन का रोल सेलेक्शन कमिटी में एहम माना गया है और इसलिए आप अगर ये कहते हैं कि क्योंकि कोई लीडर ओफ ओपोजिशन स्पीकर ने नहीं बनाया और उसकी वज़े से ओपोजिशन की वोईस भी इसमें नहीं आएगी चैन में तो ये तो इस कानून की मंशा के खिलाफ हो जाएगा इसलिए हमको ये बात तैक करनी पड़ेगी इसका इंटरपेशन करना पड़ेगा कि ये जो यहाँ शब्द है लीडर ओफ ओपोजिशन इसका क्या मतलब है क्योंकि अगर आप ये भी मान मिलेगा उसके लिए अगर स्पीकर न्यूक्त करता है लीडर ओफ ओपोजिशन वो एक अलग सवाल है यहाँ ये सवाल है कि भई लोकपाल के चैन में क्या ओपोजिशन की वाइस होगी और उसके लिए लीडर किसको माना जाएगा इसमें दो तरीके से इसका समधान हो सकता ह आप या तो यह कहते हैं कि भई जो लार्जेस्ट ओपोजिशन पार्टी है उसके लीडर को मान लिया जाएगा लीडर ओफ ओपोजिशन है इस एक्ट के लिए या फिर जो लार्जेस्ट ग्रूप है ओपोजिशन पार्टी इसका अगर वो मिलकर किसी एक लीडर को अपना कर दें कि भए हम इसको अपना लीडर मानते हैं, तो उस लार्जेस्ट ग्रूप या लार्जेस्ट ब्लॉक ऑफ ओ ओपोजिशन पार्टी और लार्ज़ेस्ट डूप ओफ ओपोजिशन पीपल उनका जो लीडर होगा, उसको आप लीडर ओफॉजिशन मान सकते हैं इस के लिए जिससे की कम से कम ऑपोजिशन की वॉइस ऑपोजिशन की सुनवाई तो हो इस चैन प्रक्रिया में वैसे तो हम लोगों के हिसाब से ये पूरी चैन प्रक्रिया गलत है जो इस लोगपाल कानून में है लेकिन वो एक अलग सवाल करता हूं कि प्रभाज जा बीजेपी के जो सांसद हैं वो आ जाएंगे पर सत्वत जी आप तो उस कमिटी के अध्यक्ष रहे जो इसनों ने सेलेक्ट कमिटी लोग पाल पर तो मुझे एक तो बताए कि यह जो व्याख्या प्रशांद जी ने जो की है वो नंबर दो की और जो सरकार की तरफ से दी जा रही है कि किसी सदस्य का के ना होने से कमिटी के द्वारा चैनित कोई व्यक्ति या उसकी प्रक्रिया अवैद नहीं हो जाती यह प्रावधान आप लोगों ने क्या सोच के लाए कि यह आपके सेलेक्ट कमिटी में भी यह प्रावधान था और दूस दो बाते हैं, पहली बात, लोक तंत्र में जितनी महत्व सत्ता धारी दल क्या है, उतना ही महत्व लोक तंत्र में विपक्षु का होता है, विपक्षु की भूमिका लोक तंत्र की मर्यादा की रक्षा करती है, यही लोक तंत्र का बुनियादी सिध्धानत है, और इसी पहले पिछले वर्षों में कुछ दश्कू पहले तक लीडर ओफ अपोजिशन की कोई कानूनी और वैधानिक भूमी का विभिन कानूनों के तहट नहीं थी लोकपाल के उपर जब चर्चा हुई आपको याद होगा लोकसभा ने लोकपाल के इस बिलकु मनजूर करके राज्जी सभा भेज़ दिया राज्जी सभा में ततकालीन विपक्ष के नेता जो आज के है फाइनेंस मनिस्टर है अरूंग जेटली जिन है उनके भाशन में उनों अगर सबसे ज़्यादा और अन्य राजनितिक दलों ने भी अगर सबसे ज़्यादा जोर किसी बात पर दिया था तो वो ये था कि जो चैन की प्रक्रिया और उससे संबंदित जो बॉड़ी है वो बॉड़ी सरकार की तरफ जोकाओ वाली नहीं दिखनी चाहिए वो तटस्त निश्पक्च दिखनी चाहिए जिससे लोकपाल जिसका वो चैन करेगी उस लोकपाल की विश्वसनियता आम जनता के मन में संदेहास्पद नहो उस संदेह से परे रहे उसकी तटस्तता और निश्पक्च चिता इस तटस्तता और निश्पक्च चिता को बनाए रखने के लिए लीडर अफ अपोजिशन लोक सभाका उसका सदस से रखा जाए इस बात पर जोर इनहीं लोगों ने दिया थै अब रहा सवाल कि लीडर अफ अपोजिशन अगर ना रहे जैसा कि नियम में है कानून में है कि कोई भी एक सदस से ना रहे तो भी चैन की प्रक्रिया अवैधानिक नहीं माने है हमारी चर्चा में था और चर्चा में ये क्यों आया उसी गुनियादी पॉइंट पर मैं बात करना चाहता हूँ जिन पांच लोगों को ये जिम्बेदारी दी गई थी कि वो चैन करेंगे लोगपाल के ये कल्पना की गई कि संभव है कभी किसी अवसर पर ऐसा मौका आ सकता है कि कोई एक व्यक्ति चैन की प्रक्रिया से असंतुष्ट होकर या किसी कारण से अपना त्याग पत्र दे दे और अगर त्याग पत्र दे दे तो क्या समूची स्चैन की प्रक्रिया को बाधित करने में वो एक व्यक्ती सफल नहीं हो जाएगा और ऐसा करने से उसे रोका जा सके उसमें इसपष्ट कानून में नहीं होता ये चर्चा में होता है, विचार में होता है, बहस में होता है और उसके बाद जो निसकर्ष निकलते हैं, उनके आधार पर फिर कानून की भाशा का गठन होता है नियमन यही होता है ये इसके पीछे सोता कि किसी अन्य तातकालिक कारणवश कोई व्यक्ति, समझ लीजे के बहुत असाध भीमार हो जाए या किसी की मरत्ति हो जाए ऐसे अनेक संभावनाओं पर विचार करते हुए तातकालिक रूप से कोई ऐसा कारण उपस्थित हो जिसमें लीडर और पांच लोगों में से कोई व्यक्ति न शामिल हो सके है चैन की प्रक्रिया में तो चैन की प्रक्रिया न रुक पाए इस बारे में सोच विचार करने के बाद हाला कि मैं बड़ा संतुष्ट नहीं हो पा रहा हूँ आपकी इस दलिल से कि आप संतुष्ट हो या नहीं मुझे इसमें बड़े सारे सवाल उभा कि आ रहे है आपने मुस्से ये पूछा था कि ये चूकी में उस कमेटी का चेर्मेन था और चेर्मेन होने के नाते से इस कमेटी में इस बिंदू पर विचार किया गया कि नहीं और ये प्रावधान अगर बनाया गया इस नियम में कानून में तो वो क्या सोच के बनाया गया आपका प्रश्न था क्या उसमें ये कभी चर्चा आई कि नेता विपक्ष नहीं हो सकता कभी नहीं कलपना के ही बाहर रही क्योंकि निरंतर समूचे विपक्ष का भारती जन्ता पालटी सहित समूचे विपक्ष का सबसे बड़ा जोर इस बात पर था कि समूची चैन की प्रक्रिया में और चैन से सम्बंदित समिती में विपक्ष की भूमिगा अनिवार है उसके बिना कोई भी चैन अगर किया जाएगा तो वो सरकारी चैन माना जाएगा और जो लोगपाल सरकार के ही विभिन अनुशंगों का जांच करने वाला है अगर उसका चैन की प्रक्रिया में केवल सरकार की ही भूमी का रखना है तो वो निश्पक्ष कैसे रह पाएगा दूसरा वाला पॉइंट जो प्रशांत ने पूछा था कि अगर सरकार की मनशा सही है तो वो विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नेता को रख सकते हैं अगर सरकार इस मनशा के परदर्शन के लिए उसके पास कुछ कानूनी रास्ता तो होना चाहिए ना इस लोगपाल कानून में तो नहीं है उसके पास ये रास्ता नहीं है कि ये क्या वो फिर बदलाओ करें फिर आपने अभी मन्शा की बात की सरकार की मन्शा अगर है कि इस समूची प्रक्रिया को केवल लोकपाल तक ही सीमित नहीं है आपने स्वाइम भी अभी जिक्र किया एने चार्सी का जब चायन होगा तब लोग लीडर अफ अपोजिशन की जगरत पढ़ेगी सीबी आई के डाइरेक्टर के चायन में भी लीडर अफ अपोजिशन की कानूनन अब भूमिका बना दी गई है आपके सेंट्रल विजिलेंस कमिशन जैसे महत्पूर्ण संस्था के चायन में भी लीडर अफ अपोजिशन की भूमिका है अभी जो आपने जूडिशल अपॉइन्मेंट्स कमिशन बनाया कानून बनाया उसमें अगर ये विवाद ना होता लीडर अफ अपोजिशन का सरकार और विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के नहीं है तो बहुत संभव यही है कि इसमें भी लीडर अफ अपोजिशन ही ना शब्द होता इसमें भी बजाए इसके कि सरकार विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी के लीडर का जो अब प्रावधान किया गया है वो तो एक विवस्ता चूंकि पर यह सरकार इसमें कर सकती है क्यों नहीं कर सकती है कुल मिला कि कहने का मतलब है सरकार के बहुत सारिक समवाइधानिक और बहुत महत्पून संस्थाओं के चैयन में लीडर अफ अपोजिशन की एक अहम भूमिका कानूनी भूमिका है स्टैचूटरी भूमिका है उस भूमिका का भरपाई कैसे होगा इस बात को सोचना होगा और मैंने सुना अभी कोई कह रहा था कि BJP के कोई नेता कह रहे है कि ठीके साब हम लोकपाल में संचोधन कर देंगे और उसमें हम जो सबसे बड़ी पार्टी का लीडर होगा उसका हम उसकी वेवस्तान रख देंगे आप कानून बदलना चाहते हो मान सिकता नहीं प्रतिपक्ष के प्रतिपक्ष कोई लाना चाहते है अब तो स्पीकर का फैसला हो गया अब उसमें सरकार कुछ नहीं कर सकती है जिस्पीकर का फैसला हो गया उसमें लोकतंत्र में प्रतिपक्ष की एक महत्ता और एक भूमीका है उस भूमीका को नकारना चाहती है तो वो उसकी अन्चा हो चुका है कि बिना नेता विपक्ष या किसी भी रूप में लोगपाल की चैन समीती में विपक्ष की भूमिका के अगर आप लोका युक्त चुनते हैं, लोगपाल चुनते हैं, लोगपाल, तो वो एक तरह से सरकारी माना जाएगा क्योंकि यहां सत्वरत जी सुनी रहे होंगे कि वो कह रहे थे कि जब इसकी रूप रेखा तयार हो रहे थी तो विपक्ष की तरफ से जब आप थे तो यही मांग हो रहे थी कि विपक्ष का प्रतिनिधित्व होना चाहिए नेता विपक्ष का प्रतिनिधित्व करने का शब्द है उसको रिप्रेजेंट करने का प्रतिनिधित्व करने का शब्द है लेकिन मूल भावना तो यही रही होगी कि विपक्ष का प्रतिनिधित्व होना चाहिए क्या इसके बिना राजनितिक रूप से बीजेपी ये आप सोचते हैं कि लोकपाल की नियुक्ति की प्रक्रिया बढ़ानी चाहिए देखें यहाँ पर दो तीन चीजें स्पस्ट करनी पड़ेगी जो आपको भी स्पस्ट है लेकिन दर्सकों को स्पस्ट करना चाहिए अब सरकार का रोल आपने स्वेम कहा खतम हो गया है क्योंकि ये स्पीकर ने दे दिया और उसके बाद जब उच्छे न्याले में उचितम नयाले के तीनों जजों ने जो कहा है कि यह स्पीकर का मामला है इसमें सम्विधान समिक्षा यहाँ पर सुप्रीम कोड समिक्षा नहीं कर सकता है और इस पश्ट कर दिया और स्पीकर ने कहा कि हम प्रतिपक्ष का नेता बनाने की स्थिति में नंबर्स नहीं है इसलिए हम नहीं बना पाएंगे साफ तोर पर कहा है अब लोगपाल उस समय तो जनतंत्र में पता नहीं था कि चुनाव होगा तो प्रतिपक्ष की क्या इस्थिति होगी कॉंग्रेस की यह इस्थिति बन जायेगी कि वहाँ प्रतिपक्ष के लायक भी नंबर नहीं ला पाएगी अभी इन्होंने सत्यवच जी ने कहा कि अभी जो कानून बना है जजों की निप्ति वाला उसमें है प्रतिपक्ष का नेता है विपक्ष का नेता या सबसे बड़े दल के नेता अब इसका क्या स्वरूप निकालेंगे यह बात तो सही है कि निश्चित तोर पर अपनी अपनी भूमिका है सबकी लोगपाल सबका है सरकारी लोगपाल नहीं होगा उसमें निप्ति में जब लिखा है और सत्वर्जी अध्यक्ष के रूप में जब उन्होंने निप्ति प्रकरिया बनाई है तो उसमें प्रतिपक्ष का नेता है अब इसका क्या रास्ता निकलेगा यह तो आगे तै होगा और सुप्रीम कोर्ट ने जब उसमें कहा है कि ऐसे ऐसे क्या करेंगे आप इसके बाद क्या करेंगे आप तो निश्चित तोर पर कोई सुप्रीम कोर्ट ही रास्ता निकाल सकता है लेकिन वह प्रतिपक्ष का नेतान कoralच के या बिना बिरो बरे दल के निता के इसमें कोई रास्ता न निकले उंकी उपस्थति ना हो या ऐसा नहीं हो क्योंकि लोगपाल सब के लिए है और لوगपाल की चैन प्रकिरिया में जिन जिन लोगों की भुमिका वो नि ही चाहिए लेकिन मैं पिर उसी बात पर आऊंगा इसमें ना हमारी सरकार की गलती है, न मैं स्पीकर की गलती मानता हूँ, जनतंत्र में जो जनतंत्र आया है, जनादेश आया है, उसकी उपेच्छा कैसी, अब देखे दिरिस्ता देखे, आप सुप्रिम कोड ने भी रही है, लेकिन जनादेश लोगपाल की उनके फैसले में कई पहलू होंगे, एक पहलू सरकार का भी है, मतलब उसमें सरकार ने क्या व्याख्या की है? अरुन रोतगी जो है, सरकार का जो आप कह रहे हैं, उन्होंने क्या कहा एट्रोनी जन्रन ने? कि प्रतिपक्ष के नेता नंबर पर होते हैं, आज यह संभव नहीं है, अब फिर बात आती है कि अब इस लोगपाल की नित्ती प्रकिलिया में क्या करेंगे? अब इसके लिए क्या रास्ता होगा? यह तो आने वाले दिनों में चर्चा होने के बाद ही हो सकता है, या फिर उसकी कानूनी प्रशांद जी आपने अपने प्रभाजी को सुन लिया, सत्वर जी को भी सुन लिया, प्रभाजी एक बात कह रहे हैं और वो अपने सिमित दायरे में भी यह बात सपस्ट कर रहे हैं, कि वो भी नहीं चाहेंगे, सरकार भी नहीं चाहेगी कि लोका लोकपाल को हम ऐसे नियुक्त करें जो सरकारी कहा जाए उसमें किसी ना किसी प्रकार से विपक्ष की भूमिका हो लेकिन अब नेता विपक्ष उनके हाथ से बाहर की चीज चली गई है वो सरकार की उसमें कोई भूमिका नहीं रही है तो एक ही बात समझ में आती है कि कानून को बदल बदला जाए इसका मतलब अब तो शीत कालिम सत्र और एक साल तक लोगपाल लटका रह गया फिर तो नहीं इसमें देखे कई चीज़ां करी जा सकती है अगर सरकार की मन्शा सही होती सरकार की मन्शा आज जो सरकार की तरफ से अटर्नी जेनरल ने जो बोला उससे साफ हो गई उन्होंने ये बोला कि देखिए बगेर ओपोजिशन के रेप्रेजेंटेशन के भी हम नियुक्ति कर सकते हैं इसमें कोई जरूरी नहीं है कि ओपोजिशन हाँ बिल्कुल साफ साफ बोला उन्होंने कि इसमें विपक्ष की भागिदारी होना कोई जरूरी नहीं है हम लोग बगेर उसके भी कर सकते हैं तो देखिए मन्शा तो उससे ही साफ हो गई दूसरा सवाल ये पूछा गया है जब इन्होंने ये बोला कि हम लोग इस लोक्पाल के कानौन में भी संचोदन करने की सोच रहे हैं तो court ने उनसे ये पूछा तो क्या आप इस section 4 का भी संशोधन करने की सोच रहे हैं जैसे कि judicial appointments commission में आपने आप बोल दिया है कि leader of the largest opposition party चाहे वो leader of opposition technically speaker ने ना designate किया हो कि आप वो भी सोच रहे हैं तो तुरंत उन्होंने बोला नहीं उसको नहीं सोच रहे हैं इसके मतलब ये सरकार की मन्शा साफ थी कि वो ये चाहती थी कि भई लोगपाल की न्यूकती बगैर विपक्ष के भागीदारी के हो जाए लोगपाल की भी न्यूकती और बाकी जो cvc एने चारसी वगएरा इन सब पोस्ट की लेकिन अगर सरकार इसको ठीक करना चाहती थी तो दो तरीके थे या तो वो speaker सबसे असान तरीका तो ये है कि speaker जो है अपना ruling revise कर सकता है मेरे राय में speaker की ruling सही नहीं है जो speaker को attorney general ने राय दी वो सही नहीं है कोई ऐसा कानून नहीं है जो ये कहता है कि विपक्ष का नेता आप न्युक्त नहीं कर सकते जब तक कि 10% वो ना हो वो कोई मावलंकर साहब की कोई 1950 की ruling site कर रहे हैं जिसका आपने बताया कि उसमें call and शकदर में लिखा है कि वो 1985 के बाद वो खतम हो गई थी लेकिन खतम हुई है ना हुई हो वो कानून नहीं है आज चाहें कोई speaker मावलंकर साहब ने जो कुछ बोला था या उस समय लिखा था वो कोई कानून नहीं है उसको कानून का दर्दा में दिया जा सकता है अगर सरकार की मन्शा सही है और सरकार अगर speaker को यह दलील देती है कि इसमें leader of opposition आप newkt कर दीजे उसके लिए जो भी rule बनाना हो या amend करना हो rule amend किया जा सकता है कोई दिक्कत नहीं है rule ही तो है rule तो या तो speaker बनाता है या सरकार बनाती है वो amendment हो सकता है rule में